आज हमने एकदम क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी bread roll या ब्रेड कटलेट भी कह सकते हैं, बनाकर तैयार किया है। और इसे हमने इतनी आसान तरीके से बनाया है कि यदि कोई पहली बार भी बनाएगा तो एकदम परफेक्ट बना सकता है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर सात ब्रेड ली है। तो सबसे पहले ब्रेड को तोड़कर मिक्सर के एक जार में डाल दीजिए और अब हम इन सारी ब्रेड को पीस कर तैयार कर लेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए, हमने सारी ब्रेड को पीस लिया है। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। इसमें मैंने चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबाल कर, छील कर और कद्दूकस करके लिया है। आलू के कोई भी चंक्स नहीं रहने चाहिए, इसके लिए कद्दूकस करके लीजिएगा। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज, दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई गाजर या गाजर को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। दो टेबलस्पून उबले हुए स्वीट कॉर्न लिए हैं। स्वीट कॉर्न का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो उबले हुए मटर का इस्तेमाल भी कर सकते हो या स्वीट कॉर्न ना हो तो इसे स्किप कर दीजिएगा। एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है। आधा इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके ले लिया है। दो से तीन बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसालों में हमने आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला लिया है, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाला है। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी रोल बनकर तैयार होंगे। एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से भी ले सकते हो। एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाल दिया है। आप नींबू के रस की जगह आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। यहाँ हमने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है। कॉर्नफ्लोर डालने से बहुत ही क्रिस्पी रोल बनेंगे। आप कॉर्नफ्लोर की जगह चावल का आटा भी डाल सकते हो या अरारोट का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब हम पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, सारी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो गई हैं और अब हम इसमें ये ब्रेड डाल देंगे जिसे हमने पीस कर रखा हुआ है और इसे बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप कटलेट बनाएंगे, कोई भी बना सकता है। बहुत ही आसान तरीके से ये बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए, हमने इसका एक डो जैसा बनाकर तैयार कर लिया है। तो हमने यहाँ पर जितनी ब्रेड पीस कर तैयार की थी, केवल एक टेबलस्पून के करीब ब्रेड क्रम्स बच गया है। इसमें हम दो तीन ब्रेड डालकर और पीस लेंगे जो हमें आगे काम आएगा। अब हम हाथों को अच्छे से धो लेंगे और इसके छोटे-छोटे रोल्स बनाकर तैयार करेंगे। तो मैं इन्हें लंबे आकार में बना रही हूँ। आप चाहें तो इन्हें टिक्की की तरह गोल शेप भी दे सकते हो, जैसे आपको पसंद हो वैसे बना लीजिए, स्वाद में कोई फ़र्क नहीं आएगा। अब हम प्लेट पर इसे अच्छे से रोल कर लेते हैं। दोनों साइड के किनारे भी बढ़िया से फिनिशिंग दे देते हैं।
और ये देखिए हमारा एक रोल बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे रोल्स बना लेंगे। जितना हमने मेज़रमेंट लिया था उसमें हमारे 19 से 20 bread roll बनकर तैयार हो जाएंगे। अब हम कॉर्नफ्लोर और मैदा की स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और 2 टेबलस्पून मैदा ली है। इसमें हम एक चौथाई चम्मच के करीब नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एक पतला घोल बनाकर तैयार करेंगे। और ये लीजिए, कॉर्नफ्लोर और मैदा की स्लरी बनकर तैयार हो गई है। इस तरह का पतला घोल बनाना है। इधर हमने 3-4 ब्रेड को और पीस लिया था। तो सबसे पहले हम इन रोल्स को कॉर्नफ्लोर और मैदा की स्लरी में अच्छे से डिप करेंगे। उसके बाद इन्हें ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोट कर देंगे। तो इससे जो हमारे रोल्स हैं वो देखने में भी सुंदर लगते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी बनते हैं, एकदम क्रिस्पी बनते हैं। कॉर्नफ्लोर की स्लरी में डिप करके बनाने से ये रोल्स तेल में जाके फटते भी नहीं हैं। और ये देखिए हमने सब पर अच्छे से ब्रेड क्रम्स लगा दिए हैं। अब हम इन्हें 15 मिनट के लिए डीप फ्रीज में रख देंगे ताकि ये बढ़िया से सेट हो जाएंगे और बिल्कुल भी तेल एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो 15 मिनट मैंने इन्हें फ्रीज में रख दिया था और अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने तेल गर्म होने के लिए रखा हुआ था। गैस की आंच को मीडियम रखिएगा। एक बार में ज़्यादा कटलेट नहीं डालना है, 4 से 5 कटलेट डाल दीजिए और कटलेट को तेल में डालते ही तुरंत झारा नहीं लगाना है। 30-40 सेकेंड फ्राई होने के बाद हम इन्हें अलट-पलट करना चालू करेंगे और पूरे टाइम गैस की आंच को मीडियम रखिएगा, जिससे ये एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने पर हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। और ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर इन पर आ गया है। तो बस अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी कटलेट बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। कम समय में बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार होती है। तो फ्रेंड्स आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।